बुलंदशहर में कुल विधानसभा की 7 सीटें हैं। सबसे पहले आपको दिखाते हैं 2017 के चुनावी नतीजे। ये देखिए आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर 2017 में यहां की सातों सीटों पर भाजपा का कमल खिला था। बाकी कोई दूसरी पार्टी बुलंदशहर में जीत दर्ज नहीं कर पाई थी। इस बार के समीकरण हालांकि काफी अलग हो चुके हैं, क्योंकि इस बार मैदान पर एक तरफा होती लड़ाई नजर नहीं आ रही है, क्योंकि सपा रालोद गठबंधन ने समीकरण बदल दिए हैं, तो वहीं बसपा भी अलग जोश के साथ ताल ठोकती हुई नजर आ रही है। आइए सबसे पहले बात कर लेते हैं सिकंदराबाद विधानसभा सीट की, जो कि एक महत्वपूर्ण सीट है बुलंदशहर की। 2017 में भारतीय जनता पार्टी ने जीत दर्ज की थी। इस बार सिकंदराबाद विधानसभा सीट के परिणाम किस पार्टी के पक्ष में होंगे, ये जनता को तय करना है। सबसे पहले आपको उन सियासी सूरमाओं से मिलवाते हैं जिन पर पार्टियों ने इस बार चुनावी दाव लगा दिया है। सबसे पहले बात भाजपा की करेंगे। भाजपा ने सिटिंग विधायक का टिकट यहां पर काटा। भाजपा ने इस बार लक्ष्मीराज सिंह पर दाव लगा दिया, तो वहीं एसपी रालोद गठबंधन ने राहुल यादव पर दाव लगाया है, तो वहीं बसपा से मनवीर गुर्जर मैदान में है। साथ ही कांग्रेस ने मुस्लिम उम्मीदवार सलीम अख्तर पर दाव लगाया है। सिकंदराबाद की बात 2017 की करेंगे तो यहां पर 67.13% मतदान हुआ था। सिकंदराबाद से भाजपा की विमला सिंह सोलंकी ने जीत दर्ज की थी। दूसरे नंबर पर बसपा के मोहम्मद इमरान रहे थे। 2012 और 2017 में भले ही बिमला सिंह सोलंकी लगातार दो बार जीती हों, लेकिन पार्टी ने इस बार बिमला सिंह सोलंकी पर भरोसा नहीं जताया। 2012 से 123 सीटों से जीतने वाली बिमला सिंह सोलंकी 2017 में 28,623 वोटों से जीती थी। 2017 में बिमला सोलंकी की जीत का मार्जिन 11.33% के करीब रहा था। और आइए अब बात करेंगे बुलंदशहर की स्याना विधानसभा सीट की, जहां मुस्लिम दलित मतदाताओं की संख्या अधिक है। ब्राह्मण, जाट, ठाकुर और वैश्य 15 से 22% हैं। तो वहीं स्याना सीट का इतिहास रहा है कि यहां 1967 के बाद कोई भी विधायक दोबारा चुनकर नहीं आया है। 2009 में जहां कांग्रेस के दिलनवाज जीते थे, तो वहीं 2017 में मोदी लहर में सीट भाजपा के पाले में चली गई। और इस बार एक बार फिर भाजपा ने अपने सिटिंग विधायक देवेंद्र सिंह लोधी को मैदान में उतारा है। तो वहीं सपा ने 2009 के विधायक दिलनवाज खान पर दाव लगाया है, तो वहीं बसपा ने ब्राह्मण चेहरे सुनील भारद्वाज को, कांग्रेस ने सबसे प्रदेश की सबसे युवा प्रत्याशी पूनम पंडित को मैदान में उतारा है। तो ये वो चेहरे हैं जो स्याना सीट पर अब चुनावी जंग लड़ते हुए नजर आ रहे हैं। स्याना सीट पर 2017 की बात करें तो यहां कुल 62.53% मतदान हुआ था और इस सीट पर भाजपा के देवेंद्र लोधी ने सीधी टक्कर में बसपा के दिलनवाज को हरा दिया था। वहीं देवेंद्र लोधी की बात करें तो देवेंद्र लोधी को स्याना सीट से पहली बार 2017 में वो विधायक चुने गए। लोधी को 1,25,854 वोट मिले। वहीं दूसरे नंबर पर बसपा के दिलनवाज और अब आरएलडी से उम्मीदवार दिलनवाज खान को 54,224 वोट मिले थे। दोनों की जीत का मार्जिन 30.82% रहा था।
और अब बात करेंगे छोटी काशी के रूप में मशहूर अनूपशहर की, जो एक महत्वपूर्ण विधानसभा सीट है, जहां 2017 में भारतीय जनता पार्टी ने जीत दर्ज की थी। इस बार अनूपशहर विधानसभा सीट के परिणाम किस पार्टी के पक्ष में होंगे ये तो जनता को तय करना है, लेकिन हम आपको अनूपशहर का पूरा गुणागणित समझाएंगे। लेकिन सबसे पहले आपको बताते हैं कि किस पार्टी ने इस बार किस किस पर दाव लगाया है। सबसे पहले बात करेंगे भाजपा की, तो भाजपा ने यहां से सिटिंग विधायक संजय शर्मा को ही चुनावी मैदान में उतारा है, तो सपा एनसीपी गठबंधन ने के के शर्मा को प्रत्याशी बनाया है। वहीं अगर बात कर लें बसपा की, तो रामेश्वर सिंह लोधी को, तो कांग्रेस ने गजेंद्र सिंह पर दाव लगाया है। बात 2017 की करें तो अनूपशहर की सीट पर कुल 63.58% मतदान हुआ था, तो भाजपा के संजय सिंह ने बसपा से चुनाव लड़ने वाले गजेंद्र सिंह को 26.25% के मार्जिन से चुनाव हरा दिया था। बात वर्तमान विधायक के बही खाते की कर लें तो संजय सिंह को 1,12,431 वोट मिले थे, जबकि उनके विरोधी बसपा के गजेंद्र सिंह को 52,117 वोट मिले। संजय शर्मा की जीत का मार्जिन 26.25% रहा था।